मुख्यमंतरी शिवराज सिंग चोहान और पूरू मुख्यमंतरी कमलनाथ के सवाल जवाब का सिलसला फिलाल बंध होने का नाम नहीं ले रहा है अब एक बार फिर मुख्यमंतरी शिवराज ने कमलनाथ से सवाल किया है और कहा अब फिर कमलनाथ द्वारा आसमान के तारे तोड़ कर लाने वाले और ना जाने कौन-कौन से वादे वचन पत्र में किये जाएंगे इसलिए जनता को जानने का हक है कि पहले जो वादे किये थे उनका क्या हुआ मुख्यमंतरी शिवराज ने पूरू मुख्यमंतरी कमलनाथ वग कॉंग्रिस पर तंजकस्ते हुए कहा कि कमलनाथ ने सवा साल कमीशन की सरकार चलाई है वल्लबभवन में बैटकर केवल कमीशन वसूलने का पाप अगर किया था तो कमलनाथ ने और उनकी कॉंग्रिस सरकार ने किया था चोहान ने कहा जूटे वादे उजागर करना मेरा धर्म है क्योंकि कमलनाथ सरकार ही जूट की बुनियाद पर खड़ी थी और फिर अब आसमान के तारे तोड़ कर ला देंगे और पता नहीं कौन-कौन से वादे वचन पत्र में किये जाएंगे इसलिए जनता को जानने का हथ है कि पहले जो वादे किये गए थे उनका क्या हुआ अपने वचन पत्र में उन्होंने कहा था मिट्टी एवं बीज परिक्षण की निशुल्ख सुविदा देंगे सिचाई के साधनों की अनुदान की राशी बढ़ाई जाएगी सवा साल में ना तो मिट्टी और बीज का परिक्षण निशुल्ख हुआ और ना सिचाई के साधनों की अनुदान राशी बढ़ाई गई कमलनाथ ने ये जुट बोला था कहकर नहीं किया कमलनाथ जी ने सवा साल कमीशन की सरकार चलाई बल्लब भवन में बैठके किवल कमीशन बसूलने का पाप अगर किया था तो कमलनाथ जी और उनकी सरकार ने किया था कॉंग्रेस की सरकार ने किया था जूटे वादे उजागर करना मेरा धर्म है क्योंकि वो सरकार ही जूट की बन्याद पर खड़ी थी और अब फिर आसमान के तारे तोड के ला देंगे पता नहीं कौन-कौन से वादे वचन पत्र में किये जाएंगे इसलिए जन्ता को जानने का हक है कि पहले जो वादे किये थे उनका क्या हुआ अपने वचन पत्र में उन्होंने कहा था मिट्टी एवं बीच परिक्षण की निसुलक सुविधा देंगे सिचाई के साधनों की अनुदान की रासी बढ़ाई जाएगी सवा साल में ना तो मिट्टी और बीच का परिक्षण निसुलक हुआ और ना सिचाई के साधनों की अनुदान रासी बढ़ाई गई आपने ये जूट वोला था कहके आपने नहीं किया मुखिमंतरी शिवराज सिंग ने सवाल करते हुए कहा पहले कमलनात अपने आपको भावी मुखिमंतरी बता रहे थे अब अवश्यम भावी मुखिमंतरी बता रहे है वो तो खिसियानी बिल्ली खंबा नोस रही है कोई कह रहा है भावी कोई कह रहा है अवश्यम भावी मन को बहलाने को कमलनाज जी खयाल अच्छा है आतके दल के नेता ही कह रहे हैं कि कोई मुख्यमंतरी तै नहीं हुआ है और जनता कह रही है कॉंग्रेस की सरकार नहीं आना है यह तै है यह भावी में अवश्यम भावी में संभावी में यह कॉ कॉंग्रेस का धनी धोरी आज देश में भी नहीं है अनेकों राज्यों में भी नहीं है शिवराज ने कहा अब मुझे यह कहने की जरूरत नहीं है कुछ सजन वर्मा कह रहे हैं कुछ बाकी के नेता कह रहे हैं बाकी हाथ में तो कुछ है नहीं लट चलाते रहें यहम अधिप कहलाने को कमलनाज जी ख्याल अच्छा है आपके दल के निता ही कह रहे हैं कि कोई मुखमंत्री तैही नहीं है और जनता कह रही कि कांग्रेश की सरकार नहीं आना यह यह तैह है और यह भावी में अवस्यम भावी में संभावी में यह कांग्रेश की असली हालत है कांग्रेश का धनी ढोरी आज डेस में भी नहीं है अन्यकों राज्यों में भी नहीं है अब मुझे कहने की जरूरत ही नहीं कुछ सज्जन बर्मा कह रहे हैं कुछ बाकी नेता कह रहे हैं बाकी हाथ में तो कुछ है नहीं है लठे चलाते रहें ये कांग्रेस की असली हालत है मधुर्देस में करते हैं सत्य का अन्वेशां दखल न्यूज आपके हक्त में आप देख रहे हैं दखल न्यूज